करीम, कितना सोते हो यार। करीम, चलो उठ भी जाओ। हाय, इधर ही सोते रहे तो बीमार पड़ जाएंगे ठंड की वजह से।
ये कैसे हो सकता है मेरे साथ?
<laughs> क्या हो गया है यार, रिलैक्स हो जाओ।
कैसे सो गया मैं इस तरह बच्चों की तरह? तुमने दवा पिलाई, इसी वजह से ऐसा हुआ है।
<laughs> अच्छा तो ये बात है।
मैं इस तरह कैसे सो सकता हूं यार? शान और शोहरत सब कुछ चला गया मेरा। अब कैसे लोगों का सामना करूंगा मैं?
हाँ, क्या पागल हो गए हो तुम। <laughs>
रिजा, मेरे चेहरे से वाज़ेह हो रहा है क्या?
हाँ बोलो, पछता रहे हो क्या?
कभी नहीं। नहीं जानता था कैसे लम्हे तुम्हारे साथ।
<laughs> चलो अब तुम्हें घर जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया है। तुम्हारा तो इरादा ही नहीं लग रहा जाने का।
हाँ बिल्कुल। तुम सीरियस हो क्या?
हाँ जाहिर है, कल काम पे भी जाना है मुझे। घर जाओ, जल्दी से आराम करो जाकर।
अरे यार, इतने सुकून से तो लेटा हुआ हूं मैं। आज रात इधर ही रुकते हैं ना प्लीज। अच्छा, अगर तुम्हारे बालों की खुशबू ले लूं मैं? दूर से ज्यादा करीब हुए बिना अगर गले लग जाऊं?
बिल्कुल नहीं असिस्टेंट, तुम मुझे अभी तक जान ही नहीं पाए सही से।
अच्छा ठीक है, जा रहा हूं। कल ऑफिस में नई शुरुआत होगी।
नहीं, मेरा मतलब है कि हम ऑफिस में ऐसा कुछ जाहिर नहीं करेंगे कि जिससे लोग हमारे रिलेशन के बारे में बातें बनाएं।
क्या नहीं रिजा, तुम्हें नहीं लगता कि ये सब मेरे लिए कुछ ज्यादा ही मुश्किल होगा?
इसमें ज़्यादा की क्या बात है।
हाँ, अभी तो मिले हैं और इतनी मुश्किलों से। अब ऐसे में भला हम क्या दूर दूर रहेंगे?
करीम प्लीज़, क्या तुम मेरी बात नहीं मानोगे?
चंद फजूल लोगों की वजह से हम दोनों क्यों दूर रहें रिजा? मुझे तो ये बात समझ ही नहीं आ रही है।
नहीं समझ रहे ना तुम मेरी बात? देखो मैं समझाती हूँ तुम्हें। तुम बॉस के असिस्टेंट हो और मैं असिस्टेंट की गर्लफ्रेंड हूँ। मेरा मतलब कि मैं जो भी करूँगी वो सबकी नज़रों में आएगा। जैसे कि अगर मैंने छुट्टी कर ली तो सब कहेंगे कि हाँ ये तो असिस्टेंट की गर्लफ्रेंड है ना। सब बातें बनाते रहेंगे और ये मैं नहीं चाहती। और
और क्या,
मैं जॉब नहीं छोड़ सकती हूँ क्योंकि इसके बगैर मेरा गुजारा नहीं है।
फिक्र मत करो, तुम्हारी जॉब नहीं जाएगी।
तुम ऐसे कह रहे हो जैसे तुम सब जानते हो।
मतलब कि मेहनती और ज़हीन हो और दयानतदार भी हो। तुम्हारे जैसे एम्प्लॉय को क्यों कोई खोना चाहेगा?
हाँ, जो भी है हम फिर भी एहतियात करेंगे। तुम समझ रहे हो ना?
ठीक है, करेंगे एहतियात, तुमसे दूर भी रहूंगा, लेकिन सिर्फ ऑफिस की हद तक।
<laughs> अच्छा चलो ठीक है, चलो चलते हैं फिर।
चलो। रिजा,
अरे हाजी अंकल देख लेंगे।
तुम भी ना ऑफिस में कुछ ना करो, यहां कुछ ना करो। अरे
अच्छा ठीक है, आप खुश हो?
हाँ, खुश, बहुत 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 खुश हूं।
<laughs> अल्लाह हाफिज।
ठीक है, अल्लाह हाफिज। हम एक पासकोड रख लें क्या?
कैसा पासकोड?
मतलब मैं जब ऑफिस में तुम्हें किस करना चाहूँ तो मैं ऐसे करूंगा। मैं तुम्हें आंखों से इस तरह इशारा कर दिया करूंगा। इसका मतलब ये होगा कि मैं तुम्हें किस करूंगा, लेकिन तुम आंखें नहीं हटाओगी।
ठीक है, फिर मैं भी ऐसे करूंगी। <laughs> हाँ ठीक है।
<laughs> ठीक है, अपना ख्याल रखना।
हाँ तुम भी। <laughs> Good morning.
Good morning. इस वक्त मैं तुम्हारे साथ हो सकता था, तुम जानती हो। रात में तुम्हें मुझ पर तर्ज भी नहीं आया।
उफ, अब इतना भी क्या है, थोड़ी देर बाद वैसे भी मिलेंगे।
अच्छा ठीक है, उठ जाओ।
<laughs> ठीक है। हाँ तो तुमने क्या कहा?
मैंने कहा मैं रिजा को पसंद करता हूं।
तो फिर क्या कहा उसने?
कहना क्या था, हैरान रह गया। अच्छा ये बताओ, तुम निकल गई क्या?
नो।
अरे यार,
ठीक है ठीक है, निकल रही हूँ। अभी मैं शूज पहन रही हूँ।
मैंने पहन भी लिए।
अरे वाह, लेकिन मेरा एक रहता है अभी। <laughs> अच्छा ना बंद करो, वैसे भी थोड़ी देर बाद मिलेंगे।
पहले तुम बंद करो।
नहीं, पहले तुम बंद करो।
सच में कर लूंगा।
<laughs> ठीक है, बाय बाय। हेलो।
<laughs> नहीं बंद कर पाया।
<laughs> देखा, बड़े बुरे फंसे हो तुम असिस्टेंट। अब बताओ क्या करोगे तुम?
ठीक है, मैं बंद कर रहा हूं, मुझे मार्ट सर को भी पिक करना है।
देर से आओगे क्या ओलिविया तुम?
अरे क्या हो गया, मैं तो रोज ही इसी टाइम पर ही आया करता हूं।
<laughs> सही है, मैं बंद कर रही हूँ।